नमस्काल मौप्रती माच उधरी नमस्काल मकावीरी पोडेल राती आठ बजी को जनता समाचार मा स्वावच्छ सवी भंदा पहिली प्रमुख समाचार प्रति मिजी सवावी गजन समंदे मिल्दा को सुनवाए आजभाईना पधान्याईजिस्को सास्ते माँ समस्या दिख्ये पछी सुनवाए सगे दिकास का नम्मा जथा भावी दोजर चलावना थाले पसे सिंधिली मा बस्तिर रासमार गनाई जोखिम्मा बाटोखने कारिया बंदा गने स्थान यकुम्माद नेपाल बाईसे वाईनिगम नेवरान भारादर घटायो सावी को तुलना मा वाईड बडी मा 13 पतिशक्र, न्यारो बडी मा 15 पतिशक्री नया भाडा कायं उत्तर कोडिया द्वारा बिदिंशी प्रभाव रोकना भंदाई नया खानों सारी अब इस वीडियो फिरे मा मेट्यो दन्दा संभा को सजाए अब पुरा समाचार प्रधान आयदीश चोलिंद्र समचेर जबरा को स्वास्थ्यमा समस्याद दिखिये पसी प्रतनिधी सबाव इगटन समंधी मुद्धा को सुनुआई प्रधान आयदीश को अधिक्षता मा समेधानिक इजलास मा सुनुआई होनी समेधानिक बेवस्ता अनुसार वहांको अनुपस्तिती मा इजलास संचालन न भयको हो सर्वच्च अदालत का प्रवक्ता दिविंद्र ढकाल का अनुसार प्रधा नैदीस राणा विसंचु का कारण आशा अदालत मा उपस्ती धुनो भायना। प्रधान मंत्री परिशत को यही जेट आठकतिको सिफारिश मा प्रतिनीदी सभाविगटन गरी आगामे कार्तिक 26 मंगसिर 3 गते मध्यावदी निर्वाचन तोक्नी गरी राष्ट्रपतिको जेट आठकतिको निर्णे बदर गरीर असमेधानिकर गईर कानुनी घुषना गरन किंद्र संग एकता होनु भंदा ओघी को अवस्तामा फर्काउना सहमाथ होनु भाएको छा प्रधानमती ओलीले पार्टी एकता का लागी आहवान करते द्विहजार जेर तीन गते पुर्वाको अवस्तामा जान तयार भयको बताऊनु भाएको हो ओलीले पार्टी प्रयोग गरिये को निकपा इमालेका निवर्थमान सामसधरुको हस्ताक्षर फिरता हुने उल्लेख सा। सदस्यरो माधी एकता पक्षधरलाई आधार माने रो किंद्रिय कमिटी रो इस्ताई कमिटी का समचना हरू गतिश्चिल हुने पनी प्रस्ताप मां उल्लेख करिये को सा। समिधान विपरीत हुने भन्दै मंत्री परिशत बिस्तार बतर गर्न मां करते रीट दायर गर्नो भायको हो। प्रतिनेदी विकटन गरेर निर्वाचन घोषणा गरे पसी। प्रधान मंत्री के पिशर्मा ओली समसात सदस्य न रहेको। रसमिधान अनुसार समसात सदस्य न रहे पसी। स्वतह पदमुक्त होने भायकाले सरकार काम चलाव हैसियत को रहेको रीट निवेदन परिश्ट अदिवक्ता दिने स्रेपा ठीले बताउनो भयो। शुक्रबार भयको मंत्री परिश्ट बिश्टार बदर गर्न, मंत्री परिश्ट थप बिर्श्तार नगर्न, र राज्य कोश्मा भायर परने कुने काम नगर्न, नगराउना आदेश मा गरते रीट निवेदन दिनु भायको हो। प्रधान मत्री केभी शर्माउली ले शुक्रबार जनता समाजबाधी पाधी को महत्त ठाकुर पक्षका दस्थना रो नेकपा एमाले का दुई जना नेतालाई समेधी रो मंत्री परिशत बिस्तार गर्णुभाई को थियो नेपाली कांग्रीस का सभापती सेर्बहादूर देवा नेकपा मावादी केंडर का देच्या पुस्वकमल दाहाल रो नेकपा एमाले का नेता मादव कुमा नेपाल बीचाज भीड़बार्ता भाई कुछ देवा निवास ब्रानिल कंटमा करीब एक घंटा चलफल भाई रिखार्या गर्देया अएका सन् जनतास माजबादी पार्टी जस्वकमल दाहा नेकपाल नेपाल समभा बीच गठवंदन मने कुछ प्रदेश त्वी मा यादव निकट नेता लाल बाभु रावत मुख्यमंत्री रावत लिजस पाका ठाकुर पच्या लाई सर्कार बाट रिखार्या अएका सन् भने कांग्रेश्ट मावादीलाई सरकार मा लाई जाने तयारी गरे का सन् प्रदेश त्वी को सुंबार सुरुभाई को प्रदेश सभा वैठक मा पूर्वराश्ट्य जनता पार्टी राजपा का साम्चद अनुपस्तित भाय का सन् पूर्वा समास्बादी पचले एक तर्फी रुपमा सम्चद दलको नेता मा बर्तमान मुख्य मंत्री नाल बाबुरावतलाई बनाय काले नोरिणै सच्चावन उपर्वराजपा पचले को माग्र है कुसा पुर्व समाजबादी पचेली रावत लाई समसदिय दलको नेता चयन गरदै पुर्व राजपा बाट मंत्री बनेका जितेंद्र सुनल तथा राजे मंत्री हरू डिम्पल जा सुरेश मंडल र अविराम सर्मालाई बरखास्त करे कुछ मनमानी तरिकाली पाटी बिधान विपरिद समसदिय दलको नेता चयन गरेकाली आफुहरू प्रदैस सभाको बैठकमा सहभागी नहुने पुर्वराजपा का सचेतक पर्मेसुर्व सहाली जानकारी दिनु भयाओ अबईधानिक निर्णै नसचाय सम्म प्रदेश सवाको बैठक मा सहभागी नहुनी पनी मुहाली जानकारी दिनु भायो आगामी असार एक गतिबाट विध्याले इस्तरिय कच्छा संचालन गरनी भायको छा सिच्या विग्यान तथा प्रविधी मंत्री क्रिश्न गुपाल श्रेश्टले आइतबार मंत्राले का उच्च पदस्त अधिकारी हरुसंग चल्फल गरदेई बैकल्पिक बिधी प्रयोग गरिर सैचिक सत्र कच्छा संचालन गरनी नेने गरिये को हो सैचिक सत्र संचालन रविवस्थापन गरन स्थानिय तहलाई संपुन अधिकार रहे काले बैकल्पिक सिकाई कारिविधी कारिनों गरि कच्या संचालन गरन सकीने शिच्या विग्यान तथा प्रविधी मंत्राले का प्रवक्ता तथा सहसाचीब दीपक सर्माने जानकारी परिश्या शकी सगया सा उले नतिजा प्रकाशन गर सो तरकुने विद्धयाले आर्को परिश्यालीन बांगी वाये बीज मा रोकीय को बाये देखिन अरू कछया को आखमा विद्धयाले आफंडी किये गर्दा उपाइकता है तेवर नहीं बने गुष्क आंधर इंग नहीं प्रवक्ता सर्माले विद्धयार्थी को सिकाईलाई रोक्र नहुने भाये काले भावतिक रुपमा पठन पाठन करना समभब नभाई पनी बैकल्पिक माधिम बट सिकाईलाई निर्थरता दीन सैचिक सत्र सुरुगान लागे को बताउनु भायो विद्यार्थी जो जहाँ छन तहा बसेर आफनो सिकाईलाई निरंथरता दीन सकुन भनने मत्रा लाईको निशकर सरहेको स विद्यार्थी को परिच्या मुल्यांकन गरने विविन्न विदी प्रक्रिया अपनाऊना स्थानिय सरकार विद्याले स्वेमले नेने गरन सकनी पनी प्रवक्ता सर्माली बताऊनु भयो पार्ठी पुस्तक अगिलो बर्षको जस्तेई विद्यार्थी को घरगर्मा पुलब्द कराऊने गरी बेवस्था मिलाऊने प्रवक्ता सर्माली बताऊनु भायो जनता समाचार मा अब थप समाचार नेकपा मावबादिक किंद्र का अधिक्ष पुस्पकमाल दाहाल का कारण नेकपा एकता प्रयाज तफल नवभाय को भने प्रधानमंत्री केपिशर्मा उली को भनाई जूटो भ्रामत रोश्ट्राड यंत्र पुन रहे को बताऊनु भायो भायो सा आईतबार राती हेमाल एकता का लागी आहवान करते ओलीले नेकपा मावबादिक किंद्र का अधिक्ष पुस्पकमाल दाहाल को कारण नेकपा एकता सफल नवभाय को बताऊनु भाय को थियो नेपाल किंद्रिस्ट पार्टी नेकपा सर्वच अधालत को 2017 फागुन 23 कतिको फईसला का कारण विभाजीत भाय को थियो नेपाल चीकित्सक स्वंगले देश भरका विविन स्वास्तिय संस्तामा 30 करोड मुल्य बराबर को स्वास्तिय सामगरी हस्तान तरन गरेको थ नेपाल चीकित्सक स्वंगले देश भरका विविन स्वास्तिय संस्ताहरुमा स्वास्तिय सामगरी प्रदान गरिये को बताय को हो चुची पाउंडेशन ताइवान को सहयोगमा चिकित्सक स्वंगले केंद्रिय अस्पताल प्रादेशिक अस्पताल जिल्ला अस्पताल प्राथमिक स्वास्तिय केंद्र र मेडिकल कॉलिज्मा अक्सिजन प्लांट मॉनिटर अक्सिजन कंसेंट्रेटर वेंटी लेटर HFNC पीपीई लगाये 30 करोड मुल्या बराबर को स्वास्ते सामागरी अस्तांतरन गडिये को संका बहासचीब बद्री रिजाल लेशान करिदिनु भयो अधिकाम सा इस्तानिये तराई पहाड एमाली चेत्र प्राश्मिक स्वास्ते केंद्र देखी केंद्र अस्पताल गरी मेडिकल कलेश सम्मा सुगम देखी अती दुर्गम सम्मा देश्का दूईसे बंदा बड़ी स्वास्ते साम्स्तामा उपलबद गराई नेचा संगले कोवीड-19 संक्रमन को महामारी लाई मध्धे नजर करते आइसलेशन सेंटर एम्बुलेंच सेबा कॉल सेंटर टेली मेडिसीन सेबा र स्वास्ते कर्मीहरूलाई क्रिटिकल केर समंधी तालीम लगायत को सेबा दी रहेकुपनी जनाएगो छा प्रदिस्ती सरकारबाट चार जना मंत्रीलाई बर्खास्त गरिये कोछा पत्र आयताबार राती प्रदेश्प्रमुक डॉक्तर राजीस्ता को सची वालेमा दर्ताल गहरावन्स भाएगो सफ़ुख प्रेश प्रमुको सचिवालेरी राथी ने जारी गरे को बिकेप्ति अनुसार मुख्यमंत्री लाल बावु राउतलाई भौतिक प्रवाधार विकास मंत्राले संभालनी गरे इसे में बारी ठोकिये को साथ पिजे कुमार यादवलाई पुर्ववातने आर्थिक मामिला तथा युजरा मंत्राले ग्यानेंद्र कुमार यादवलाई आंतरिक मामिला तथा कानुन मंत्राले श्वैलिंद्र सहालाई भूमी बेवस्ता क्रिशी तथा सहकारी मंत्राले नवलकी स्चोर सहालाई सामाजिक विकास मंत्राले र रामनरे श्यादेवलाई उद्यक परिटन बन्तथा बाताबरण मंत्राले कायम रहे को बिक्यप्तिमा उल्लेक सा पथिल्लो 24 खंटामा थब 4,009-1 जना कुरोना बारिक संक्रमन बाठ मुक्त भाय का सन निपाल मा कुरोना बाठ निकुहुने को संक्या 4,99,970 पुगेको छा तथ्यांका अनुसार निकुहुने दर 84 जस्मलव दीप्रतिश्यत रहे को स्वास्तियत अथा जना संक्या मंत्राले ने जनाएको छा इसते पछिलो 24 खंटामा कुरोना संक्रमन बाठ 92 जनाले जियान गुमाएका छन भनी 4,004-72 जनामा कुरोना संक्रमन देखियेको छा आइदवार मात्रे कुरोना बाठ 99 जनाले जियान गुमाएका थिये बनी 3,024 जना नया संक्रमे ठपियेका थिये पच्छिलो 24 कंटा मां बिबिन प्रयक्षाला मां परिक्षन गराय का 17,09 से तीन नमुना मां 4,004 से 32 जना मां संक्रमर देखिये को मंत्रा लेले जनाये को छा मंगलबार देखिये जिस्ट नागरी खरोलाई है चीनिया खुब वेरुसेल को पईलो मात्रा दीने भायगो छा साथी वर्ष देखी चौसथी वर्ष उमेर समुहा का जिस्ट नागरिक हरु लाई मंगलबार देखी कोरोना वारस परिद्ध को खोप दीने भाय को हो मंगलबार देखी संचलन हुने खोप अभियान 29 तेस्तमा पांस दीन चलनीर भेडभार कम गरवना का लागी हरीक दिन फरक फरक उमेर का जिस्ट नागरिक लाई खोप दीने प्रबंध मिलाईएको वहाले सान करी काफ़नु महानगर पाली का काप्रमु विद्यासुंदर शक केले सान करी दिनु भायो पांस दिनमा एक लाग जिस्ट नागरिक लाई खोप दीने लक्ष्य राखी एको महाने बताऊनु भायो काफ़नु महानेगर पाली काले खोप कालागी 32 बटा खोप केंद्र तोकी सक्के कुर्रा नजेके को खोप केंद्र माग वागोईरा लगाऊन सकीने प्रमुक्षा केले बताऊनु भायो जिस्टा नागरिक संगे आउनी परिवार का और को जिस्टा सदस्य भाय वहालाई पनी पालो नहेरी कना खोप लगाऊन सहजी करन गरीने पनी सान करी दिनु भायो 26 कते 63 बर्ष का 27 कते 62 बर्ष का 28 कते 61 बर्ष का र 29 कते 60 बर्ष उम्मेर का गेत्ती हरुलाई खोप दीने महानगर पालिकाले जनाएको छा सरकारले भारतपाट कुरोना बारस पिरुद्धा खरीद गरेको कोवीशिल खोप नावनी पकापकी भाएको छा आज स्वास्तिय तथाजन संख्या मंत्रा लेली सुचना जारी करदी कोवीशिल खोप नावनी भायपसी दोश्रों डोज लगाउना बाकी नागरिक लाई इस्ट्राजेनिक आखई अन्य देश माउत पादी खोप दीने तयारी गरियेको हो सुचनामा भार्थिये कमपनी सेरम इंस्टेटियूटले खोप उपलप्द गराउना असमर्थ रहेको पत्र पठायको भांदै पहिलो डोज को विश्रील लगाएका बिक्तिलाई उस्तेई प्रक्रितिको इस्ट्राजेनिका खोप लगाउने निर्णै गरियेको जनाइएको छा नेपाली सेरम संग किनेको 20 लाग डोज मन्धी 10 लाग डोज मात्रे आएको छा बाकी 10 लाग डोज बनी छिट्टे दिने भनेको सीरम ले पत्थी दिन नसकने भन्दै निपाल लाई पत्र पठायको हो सेरम बात खोप नाउने निश्च्रित भाय संग अहिली सरकार ले उगता खोप को सथामा उस्ते प्रकृति को खोप जटाउना भीविना देश संग पहल करी रहेको जनाइएको सा मंत्राली पहिलो डोज लगाया का मानिस लाई बारहप्ता पसीपनी खोप लगाउना मिलने भन्दै पहिलो डोज लगाया का मानिस लाई धायरियता गरी दिना आग्रह समेद करे को सा प्रेस काउंसिल निपाल का अध्यच्य बालकिस्न बसनेतली प्रेस काउंसिल को उद्देश्य यसको मर्यादा लाई कायम राखना आपनो भूमिका हुनी बताऊनु भय को सा प्रेंस काउंसल को अधिश्य को जिमेबारी संहाल दई नवनियूग्त अधिश्य वसनेतले बिगत्मा प्रेंस काउंसल को भूमिका अनुसार को काम नहुदा प्रस्ण चिन्न उठने गरे को भन्दै, संचार माध्यम लाई अनुगमन गर्णी काम लाई प्रभापकारी बना उनसकी, इसको उदेश्य प्राप्ती हुने बता अनुभयो, संचार माध्यम को प्रभापकारी अनुगमन मा काउंसिल को पहल हुने अदेश्य बसनेत को सुफन कर घयरोंहें संचार कर्मी संचार मध्यय में रह गर्म कर से गुछा गर्ननासे कर इसलत हो ला कंशा हो फैसमोंने क्तिताइत प्रवाये स Profult Ti Senior सउचे गर्ननापनी हो चुछ आगैक दके ब्रसांगा। परेस kंसिल लिए आ चार समीतार प्रेसकोилась भbel hmoveikezhat पहिचान गरी बर्गीकरन गरी रामरा अनलाइन गरी लोग कल्याण कारी बिग्याप पनुपलब्द गराउनु पर नी आफना धारना रही को पनी अध्याच्य बस्नेटली बताउनु भयु इस्थानिय सरकार हरुली बिकास का नाम मा जथा भावी डोजर चलाउन थाली पछी सिंदुली मा बस्तीर राजमार्ग जोखीम मा परिकाशन। सिंदुली को दुदवली नगर पाली का वडा नमर 14 को जाकरी टार मा फईको बस्तीर सुनकोसी एक दुमजा मा बीपी राजमार्ग जोखीम मा परिकाशन। सड़क विस्तार को नाम मा डोजर चलाउन दा मान बस्तीने जोखीम मा छा। सिंदुली को सुनकोसी गाउपाली का मा बीपी राजमार्ग बीपी स्मिर्थी भवन जाने बाठो भंदै जथा भावी खन्दा बीपी राजमार्ग सदै अबुद्धा हुने गरे ता दुधावली चाओद मा जथा आवी डोजर चलाऊदा खेतियोग के जमिनने मरु भुमी करन हुदै छा। इस्तानिया ले अप्ठारो पने कुने काम न गरे को दाबी गरे काशन उने खेतियों के जमीन मरुभूमी कानन हुने रखाने पाने काम मुहान सिचाई कुलभूरी ने भःकाले इस्तानियेले बाटो खनेकारे बंद गण उड़ा कारलेलाई सुजाहाएका छन। सिंदुली बाट रभिंद्र भट्राईको रिपोर्ट दुई जना रावटे इवतिलाई मदिरा खुवाएर होटल मा योंजन्य वीडियो बनाएको अभियोग मा प्रहरिले तीन जनालाई पक्राव गरेको सुजाहाँ पक्राव परनेमा गुर्भाकोट स्तेत मेहल कुना होटेल का संचालक 29 बर्शिय बिनोद पुन गुर्भाकोट 9 का 35 बर्शिय दमन बहादुर घरती र 24 बर्शिय भुपेंद्र बुडा रहेका छन। जिल्ला प्रहरी कारेले सुर्खेत का डियस्पी रामपरसाद घरती का अनुसार पक्राव परिकाहरु मा थी अनुसंधान भहरेको छ। तर रावटे यूबतिको ज्या उनकई समुदाय को कठोर नियम का कारण जोखिममा परेकुछ। रावटे समुदाय मा परपुरस्वा परस्तिरी संग समंध राक्ता जानाई लिने गरेका घटना एसागी हुने गरेका थिये। सोयम भिडियो बनायेका दुई यूबतिलाई एसागी मुखियाले नजर बंद गरेका थिये। पहरी नदी किनार मा बस्ते आयेका थिये। नपाई ने गरेका गुनासो लियेर नेपाल का प्रधानमंत्री हरु संगा भेटना काठमन्डु गये अथोवा लगिय। तेती मात्रे हुईना पचिलो समय मा रावटे वस्ते मा जानेरा मस्ती गरने टिक्टाक मा भैरल हुने नावमा यूबति हरुलाई खुसी पार्ने प्रचलन आयेकोछ। रावटे यूबति संगा टिक्टाक बनाये कई कारण यूटबर हरुले पनी मनग्य डलर कमाये कछ। रावटे यूबति हरुलाई भने मदिरार पैसा को बानी लगाये कछ। रुपन देही को नदी हरुमा चरम दुहन भैको पाई येकोछ। विकास नन्मार को नाममा नदी माती चरम दुहन भर्दै जान्दा कतिपै वस्ति नहीं जोखिम्मा परेकाशन। जेट मसान्त नजीकिये संगई रुपन देही को बुटवल उपमाहानगर पालिका को तिनाव नदी छेत्र बाट चरम रुपमा नदी जन्य पदार्थको दोहन भैकोछ। चरम दोहन ले गर्दा नदी गहिरो उंदे गएकोछ। पारी एंत्र जेसीबी लगायरा नदी मा दोहन गर्दा ठाउं ठाउं मा गहिरो खाडल बने काशन। उत्खननले गर्दा नदी गहिरो उंदे गए पची जोखिम बड़ेको इस थानियले बताये काशन। नदी जन्य पदार्थको घार्ट गद्धी पनी नदी बाट नजी केश। जुन माब्दंड बन्दा विपरी छ। अहिले सबे भंदा बड़ी नदी दुहन तिलो तमा सहिना मैनार गईड हवा गाउं पालिकाले लगायेको ठेक्कामा छ। जथा बावी नदी दुहन ले मानब मात्रलाय असर गरेको छाईना जल्चर जीब जन्तु समेत नासी दे गएका छन। भूचय को खतरा उस्तैच तिनाव दानब्र रोहिंडिले बर्षे नी कटान गर्दा नदी छेव का सयों घर जोखिम माचन रूपन दही बाट प्रतिक पोडेल को रिपोर्ट निकपा एमाले का युवा निता सुर्गिया डंबर थापा को समझनामा रक्तदान कारिक्रम गरिये कोछ निकपा एमाले निक ट्रास्टे युवा संग अनिरा सोवियू वजनात गाउपाली का कमिटी को आय जनामा ओकत रक्तदान कारिक्रम गरिये को हो कोरोना महमारी को समय मा रगत को अभाब मा कसेले पनी ज्यान गुमाउन नपरोस भनी रगतदान करिये को हो मानत्ता को सिवा नहीं जीवन को सर्वत्तम कार्य भनने नारा सहीत रगतदान कारिकरम सुरु गरिये को निकपा एमाली का निता, हेम्राज सर्माली जानकारी बिनुँ भयो रुठोदान कारीकरम मा बाकी का इबात था विदयार्थी अरुले रुंे रुठोदान करीका थिये ऐ अब आर्थिक समाध निपालोएं निगमली अंतरास्ट्य हवाई इंधन को मुल्यः घटाे संगई सरकारी स्वामित्तों मां संचालित नेपाल वाई सिबा निगमले उडान भाडादर घटाएको सा इंदनको मुल्या घटे संगई सोंबार देखिने लागु हुने गरी कार्गो तथा चार्टर उडान को भाडादर घटाईयेको निगम का प्रवक्ता करिश्मास्ट्वस्टले जान करी दिनु भायो वहां का अनुसार निगमले वाईट बड़ी बिमान एरबस 330 मा साबिको मुल्या को तुलनामा 13% नियारो बड़ी एरबस 320 जाहाज मा 15% ले शुलका घटायको प्रवक्ता करिश्मास्ट्वस्टले जान करी दिनु भायो नयमुल्य अनुसार अवा वाईट बड़ी जाहास को चार्टर तथा कार्गो उडान को भाड़ादर प्रती घंटा अमेरिकी डॉलर 13,004-7 कायम करियेको छा इसा की उक्ता जाहास को भाड़ादर 15,005-20 टॉलर थियो अल निगम ले वाईट बड़ी जाहास को भाड़ादर मां 2,007 डॉलर घटा आएको छा इसे गरी निगम संग रहेको नियारो बड़ी जाहास को भाड़ादर प्रती घंटा 6,005-7 तय गरेको छा इसा की उक्ता जाहास को भाड़ादर 7,007-2 टॉलर थियो निगम ले उक्ता जाहास को भाड़ादर 1,0031 डॉलर ले घटा आएको हो नेपाल ओल निगम ले आयतबार राती 12 बजे दिखी लागुहने गरी हवाई इंधन को मुल्य घटा आएको हो नागरिक लगानी कोसली कमपणीले 9% कमपणीको चुकता पुजी 3 अर्ब रुपईया सह अब 9% बोनस चेर पसी चुकता फुजी 27 करोड रुपईया ले बटने सह कम्पनी को जगेडा कुष्मा तीरा अर्बा 26 करोड रुपईयां छा, कत चैत्र समको बीतिये विवरण अनुसार कम्पनी ले 59 करोड 20 लाक रुपईयां ना फा गरेको छा कम्पनी ले पछिलो 5 बर्ष एता 23 प्रतिशत का दरले लाभांश दिधेई आयको थियो इस बाली लाभांश दर घटायको था, कम्पनी को अहिली बजार फुजी करन एक खर्बा 29 करोड रुपईयां छा, श्यर मुल्या 41 रुपईयां छा, कम्पनी को प्रतिश्यर आमदानी 26 रुपईयां छा जनता समाचार में अब छोट बिस्टाम अब खेल कुछ समाचार बिस्टाम चानोट खेल अंतरकत आज नेपाल ले जोडन संगा खेल देछा खेल राती पाउने 10 वजे कुबेत को कुबेत सिटी मा रहेको जाबेर अल अहमद अंतराश्ट्रे स्रीडेम मा हुने छा जोडन बनी आज नेपाल ले अब आगामे शुक्रबार अस्टोलिया संगा खेलने छा प्रिमेर लिड चांपियन क्लोब मैंचेस्टर सिटी का मिटफिल्डर केविन डी ब्रुएन ले पी एफ ए प्लेयर अब दे अबार जीते का अशन उनले प्रोफेशनल फुटबलर असोशियेशन पी एफ ले प्रदान गणे अबार जीते का हुन इस सिजन को उत्क्रिष्ट खेलाडी बंदे ब्रुएन ले अबार जीतना सफल भाय का हुन ब्रुएन ले लगातार दोस्रो सिजन इव अबार जीते का हुन उनले यो सिजन प्रिमेर लिग फुटबल मा चागोल र बार असिस्ट करे का थि अब मोसम समाचार आजराती प्रदेश एक र द्वी मा सामन्य बदली रही बाकी प्रदेश का पहाडी पुबा घर मा आमसिक देखी सामन्य बदली रही अन्य इस्थान मा सामन्य तया सफा रयो प्रदेश एक द्वी बागमतीर गंड़की प्रदेश का थोरे स्थान मां हलका बर्सा को संभावना रहे को जल तथा मौसम पुर्वान मां महासाखाली जना एकुसा अब देश फर का विविन्न इस्थान का मौसम संबंधी थब विवरन अन्ते मां आज़कु डायरी प्रदानेदीश चोलिंद्र समसिर जबरा को स्वास्थ्य मां समस्या देखिये पसी प्रतिनीदी सबाब इकतन समंधी मुद्धा को सुनुआई आज़भाईना प्रदानेदीश को अधिक्षतामा समेधानिक जलासमा सुनुआई हुनी समेधानिक बेवस्ता अनुसार वहांको अनुपस्तितिमा जलासमा चालन हो देना सर्वच्च दालत का प्रवक्ता दिविंद्र ज़काल का अनुसार प्रधान एदी स्राणा विसंचु का कारण आचो दालत मा नाउनु भायकाले समेधाने की जलास मा सुनुआए स्थगन भायको हो प्रधान मंत्री एमम्लेक पा इमालेक आदेक्षक केपी शर्मा ओली ले पार्टी लाई मावबादी किंद्र संग एकता हुनु भंदा अगीको अवस्तामा फर्काउना सहमा थुनु भायको छा प्रदनमधी ओलि लेप पार्टी एकताकालागी आहवां गर्धई देजार पचातर जेर तीञ गते फुर्वगको अवस्तामा जानों तयार भायको बताऊन धायको छा उलिले पार्टी बिभाजन को संगहार मा पुगे का बेला एक्ताकालागी खनाल नेपाल पक्षलाई अहवान गर्नु भाईगो हो सरकारले आगामी असार एकती बाटा बिद्याले स्तरिय कक्षा संचालन गर्ने भाईगो छा सिक्षा बिग्यांध था प्रविधी मन्तर कुष्ण गोपाल स्वस्तली मन्त्राली काउच पदस्ता अधिकारी हरुसंग चल्फल गरदै बेकल्पिक बेदी प्रयोगरेरा शेक्षक सत्र कक्षा संचालन गर्ने निर्ने गोर्नों भायकु हो सक्षिक सत्र संचालन र वेवस्तापन गर्ना इस्तानिय तहलाई संपुन अधिकार रहेकाले वेकल्पिक सिकाई कारेविधी कारैन्मिन गरी कक्षा संचालन गर्ना सकीने जनाईएको छा उत्तरकोरियाले आफनो मुलुकमा बिदेशी प्रभाब रोकने भंदाई नया कानुन सारी करेको छा निता कीम सोंगोनले बिदेशी प्रभाब आफनो देसमा भीत्रन नदीन सुकानुन सारी गनुभायको बिबिसीले जनाईगो हो नया कानून अनुसार उत्तरकुल्यामा बिदेशी चलचित्र प्रदस्षिनीमा रोक लगाईएको छा। इसते बिदेशी फैस्चुन को नपकल गर्नी मार्धी पनी कडा कारवाही करना निता उनले निर्देश्चन दियेको समाचार मा जनाईएको छा। तीस्ते अवबाईद वीडियो हेरी माम रिठ्यो दंडा दीनी नया कानून माँ लेख रहेको बिवीसी ले जनाईएको छा। जनता समाचा रहली नाई येती नाई जनता द्वारा जनता का लागी प्रसारीत जनता टेलिविजन का कारिक्रम हरू यूट्यूब, ट्विटर, फेस्बुक रहा हमरो वेबसाइट जनतासमाचा डॉटकम मा पनी पर्न रहेर न सक्न हनेशा। टाढ़े रहाँ, नमस्कार। ऑ्मसकार। ख़लकम माला थेती हूए झार-ख़लकम मालोच Lग체। कि करेक्टप्स का का कि तो देपने कृपे थार याई उना सक्पने हमरोयाओ! लाऑ़ क्षेशन काम prote प्यूंध स्वेट्वा़ मालोच सलेक्वा 7 लाफ़ सक्तानल